धार के पिथमपूर में ब्रिज स्टॉन कंपनी के टायरों से भरा लाखों का ट्रक चोरी होने के मामले में पुलिस ने खुलासा करते हुए तीन आरोपियों को गिरफतार कर इनके पास से 35 लाख के 702 टायर भी बरामत कर लिये हैं दरसल पिथमपूर की ब्रिज स्टॉन कंपनी से टायर से भरा हुआ ट्रक पूने के लिए रवाना हुआ था जो की पिच रास्ते में गायब हो गया था तब ही से पुलिस मामले की चार्च में जूटी हुई थी पुलिस को महरास्त से सोलापूर से लावारिस हालत में ट्रक खाली पड़ा मिला था और यहीं से पुलिस को मुख्भिर से सुचना मिली कि इसके तार उत्तर प्रदेश के आजमगड के बदमाश जिशान खान से जुड़ा है जो की फिलहाल मुंबाई में है पुलिस ने मुंबाई के भिवंडी जाकर जिशान खान को गिरफतार किया और उसे पिधंपूर लाया गया जिसके बाद उससे सक्ति से पोस्ताच की गई जो पुरी वार्दत का खुलासा हो गया पिधंपूर से संजे सौनगरा की रिपोर्ट आज पुलिस सबागरा धार के पुलिस सबागरा में अज जो प्रेस कांफरेंस थी उसमें थाना बगदून पीतंपूर का एक मामला है उसका खुलासा हुआ है जिसमें हमारे अडिशनल स्पी देविंद पार्टिदार नगर पुलिस रिक शेक तरुनेंज और टी आए बगदून तारेश सोनी और हमारी जो टीम है जिसमें एसाई शेलेन सिंग, हेट कॉंस्टेबल अविशेक, करन, जितेंद, प्रशांत के सभी लोग इस टीम में लगे रहे प्रकरन यह रहा कि इसमें 27, 26, 27 को एक कंप्लेन होई थी कि एक बिज्टोन के टायर से करीब 1016 टायर से भरा हुआ कंटेनर पूने महराश के लिए रवाना हुआ था और वो रस्ते से गायब हो गया था और जो ड्राइवर है उसका नंबर से उचाफ आ रहा था इस पूरे मामले हमारी टीम लगी और उसमें यह निकल के आया कि जो ड्राइवर था राशीद उसने एक जिशान नाम के लड़के के साथ जिशान जो में सुतरधार है इस पूरे प्रकरन का क्योंकि पहले भी वो एक बार यह ट्रक महराश्ट ले जा चुका है टायर से भरा हुआ है इसमें पुलिस ने इन्वेस्टिकेशन करते हुए तीन लोगों को गिरफ़तार किया जिशान तन्वीर सोहिल और अभी मौमद रशीद और माजीद यह दो लोग अभी फरार हैं करीब 116 टायर जिनकी कीमत करीब 45 लाग थी उसमें से करीब 702 टायर रिकवर किये ग है जो इस तरह के पहले भी घटना है कर चुका है जिसमें जो मेन आरोपी जीशान है 2015 में करीब 28-28 किलो सोने की डखेती में यह में अभीप था जिसमें करीब 16.5 करोड का सोना जो है लूटा गया था यह हमारे टीम की अच्छी सफलता है और इसमें जो बचे वारूपी है उन्हें भी जल्दी गिरफ्तार किया जाएगा हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले